नमस्ते, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PCS Maker पे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग एडुटेरिया का Current Affairs हम लोग पढ़ रहे थे, जो आपके नया मार्केट्स में ये बुक आया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये वन ईयर का बुक है, यानी कि एक जनवरी दो हज़ार तेईस से एक दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का वन ईयर का जितने भी Current Affairs है फ्रेंड्स, इसमें आपको अपलोड किया गया है। और देखिए फ्रेंड्स, इसमें टोटल नंबर ऑफ सेट दस है, तो मैं सभी सेट्स को देखेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूँ कि देखिए फ्रेंड्स, आपके इससे पहले मैंने वन से लेकर फोर तक अपलोड वीडियो कर चुका, आप नहीं देखेंगे तो प्लीज़ आप एक बार PCS Maker प्ले प्लेलिस्ट विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको वीडियो प्रोवाइड कर देगा, मिल जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मैं सोच रहा हूँ कि आप लोग के लिए एडुटेरिया का जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है, मैं सभी आप लोग के लिए प्रोवाइड करूँ टॉपिक्स बाय। तो प्लीज़ एक बार कमेंट करके बताइएगा कि क्या आप लोगों को टॉपिक्स बाय वीडियो चाहिए एडुटेरिया का, तो प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, देखते हैं आज का हमारा फाइव सेट का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन। ठीक है, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म I R D A I द्वारा प्रस्तावित किया गया है, जहां ग्राहक विभिन्न कंपनियों द्वारा दिए गए कई विकल्पों में से एक उपयुक्त बीमा योजना चुन सकते हैं। तो देखिए कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए बीमा सुगम योजना को आप चुन सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट दो नंबर क्वेश्चन आपका कि किन तीन अफ्रीकी देशों ने लिफ्टको गौरमा चार्टर पर हस्ताक्षर किए हैं। तो option number D Mali, Burkina Faso और नाइजर ने लिप्टको लिप्टाको गौरमा चार्टर पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है आपका तीन नंबर के निम्नलिखित मंदिरों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि अगर देखिए ऊपर दिए गए मंदिरों में से किस मंदिर को होयसल के पवित्र समूह के तहत यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है। तो याद रखिएगा होयलेस मतलब होयस होयसलेश्वर मंदिर को, चित्रा केश केशव मंदिर को और केशव मंदिर को। तो यार right answer option number D हो जाएगा, इनमें से सभी को किया गया है यूनेस्को में, ठीक है, शामिल। नेक्स्ट है आपका फोर नंबर जी सेवेंटी सेवन प्लस चीन शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का मेजबान देश कौन सा था? Option number A Cuba. Next है आपका फाइव नंबर की प्रधानमंत्री ने पुराना संसद भवन का नए नाम की घोषणा की जिसे नया नाम दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी संविधान सदन उसका नया नया नाम दिया गया है, संविधान सदन। ठीक है, नेक्स्ट सिक्स नंबर है कि प्रलय मिसाइल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि यह एक स्वदेशी कम दूरी की सतह से सतह मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है, ये आपका सही है। यह डेढ़ सौ से पाँच सौ किलोमीटर दूर तक के लक्ष्य पर हमला करने में सक्षम है, ये भी सही है। और यह भारत की पहली सामरिक अर्ध बैलिस्टिक मिसाइल है, तो ये भी सही है। तो right answer option number D आपका एक दो तीन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका सेवन नंबर के एशिया कप दो हज़ार तेईस के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए अगर बात करते हैं एशिया कप, तो देखिए मैन ऑफ द सीरीज का पुरस्कार कुलदीप यादव को दिया गया, ये आपका सही है। एशिया कप में भारतीय टीम आठवीं बार चैंपियन बना, ये भी आपका सही है। और एशिया कप दो हज़ार तेईस का आयोजन पाकिस्तान और श्रीलंका में किया गया, ये भी आपका सही है। तो right answer option number D उपयुक्त सभी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट एट नंबर क्वेश्चन आपका कि किस कलाकार को पेंटिंग द स्टोरी टेलर किसी भारतीय कलाकार की अब तक की सबसे महंगी कृति बन गई है? Option number C Amrita Shergill की। अगला क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर कि शांति निकेतन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं शांति निकेतन की तो इसकी स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी, ये आपका सही है। और यह पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले में स्थित है, ये भी आपका सही है। और सऊदी अरब में आयोजित विश्व धरोहर समिति के पैंतालीसवें सत्र के दौरान पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर का दर्जा दिया गया, तो ये भी आपका सही है। तो right answer option number D आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका टेन नंबर कि नए संसद भवन को सभी छः प्रवेश द्वार द्वारों पर जानवरों की मूर्तियां अभिभावक प्रतिमाओं के रूप में स्थापित की गई है। किस जानवर की मूर्ति अभिभावक प्रतिमा के रूप में स्थापित नहीं की गई है? तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं क्या फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे गरुड़ का किया गया, अश्व का किया गया और गज का किया गया। शेर का यहाँ पे नए संसद भवन में इसका नहीं किया गया जानवरों की मूर्ति का अभिभावक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका इलेवन नंबर क्वेश्चन कि देखिए पीएम विश्वकर्मा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं सबसे पहले कि इसका उद्देश्य पारंपरिक शिल्प कौशल को बढ़ावा देना, विश्वकर्मा, विश्वकर्मा समुदाय के लोगों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाना, पहला ये आपका सही है। दूसरा है कि इसे 17 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया है। यह तेरह हजार करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ केंद्र सरकार द्वारा पूरी तरह से वित्त पोषित किया जाएगा, ये भी आपका सही है। और इस योजना में 18 व्यवसायों में लगे कारीगरों और शिल्पकारों को शामिल किया गया है, तो ये भी आपका सही है। तो right answer option number D उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका बारह नंबर क्वेश्चन कि नए संसद भवन में कार्यवाही का पहला दिन कब आयोजित किया गया? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 19 सितंबर 2023 को। चलिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका देखिएगा थर्टीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि महिला आरक्षण विधेयक 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि विधेयक संविधान के अनुच्छेद 300 ए और 332 ए पेश करने का प्रस्ताव करता है, तो ये आपका सही है। और आरक्षण अधिनियम के प्रारंभ होने की तारीख 25 वर्ष की अवधि के लिए होगी, तो ये आपका गलत है। फिर देखिए 25 वर्ष नहीं होगी, ये 15 वर्ष की अवधि होगी। ठीक है, चलिए और नेक्स्ट है आपका थर्ड नंबर कि इसमें लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभाओं और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए कुल सीटों में से एक तिहाई सीटें आरक्षित करने का प्रावधान है, तो ये आपका सही है। तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा फ्रेंड कि केवल एक और तीन आपका सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका फोर्टीन नंबर कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि राज्यसभा ने इक्कीस सितंबर 2023 को सर्वसम्मति से विधेयक पारित किया, तो ये आपका सही है। लोकसभा ने 20 सितंबर 2023 को विधेयक पारित किया, ये भी आपका सही है। और यह विधेयक नए संसद भवन के दोनों सदनों द्वारा पारित होने वाला पहला कानून है, ये भी सही है। तो right answer option number D आपका सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन नंबर कि भोजन और पोषण के क्षेत्र में अनुसंधान अनुप्रयोग के लिए 2023 नॉर्मन ई बोरलॉग पुरस्कार के लिए किसे नामित किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डॉक्टर स्वाति नायक को। नेक्स्ट है आपका सिक्सटीन नंबर की कनाडाई थिंक टैंक फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश हांगकांग के पीछे छोड़ते हुए विश्व की सबसे बड़ी मुक्त अर्थव्यवस्था बन गया है? तो option number C Singapore. Next है आपका सेवनटीन नंबर की बेलग्रेड सर्बिया में आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारतीय महिला पहलवान अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट है आपका एटीन नंबर कि उत्तर प्रदेश के पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ग्रेटर नोएडा में। नेक्स्ट है आपका उन्नीस नंबर के हाल ही में विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में नए राष्ट्रीय पुरस्कारों की स्थापना की गई है। इन पुरस्कारों को किस नाम से जाना जाएगा? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट आपका बीस नंबर की हाल ही में भारत की पहली ट्रैफिक लाइट फ्री सिटी कौन सी है? ऑप्शन नंबर बी कोटा, तो राजस्थान का कोटा। नेक्स्ट है आपका इक्कीस नंबर की भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी का नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए यानी कि मैटेसी सिक्स थाउजेंड, यानी कि M A T S Y A मैटेसी सिक्स थाउजेंड जो है भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी का नाम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका बाईस नंबर के निम्नलिखित में से किसने भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी पर एक ई बुक पीपुल्स जी ट्वेंटी का अनावरण किया है? तो किसने किया है? तो option number C Apurva Chandra ने इसका अनावरण किया है। नेक्स्ट है आपका तेईस नंबर की लोकसभा में महिला आरक्षण बिल नारी शक्ति वंदन अधिनियम एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक किसने पेश किया है? तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा option number A Arjun Meghwal ने। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फोर नंबर के ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित I S S F निशानेबाजी विश्व कप दो हज़ार तेईस में भारत की इलावेनिल वलारिवन ने 10 मीटर एयर राइफल श्रेणी में कौन सा पदक जीता है? ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव नंबर के अमेरिका के यूजीन में खेले गए डायमंड लीग फाइनल्स में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता? ऑप्शन नंबर बी रजत पदक जीता। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स नंबर की मॉर्निंग कंसल्ट द्वारा जारी ग्लोबल रीडर अप्रूवल सर्वेक्षण के अनुसार विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता कौन है? Option number A Narendra Modi. Next है आपका ट्वेंटी सेवन नंबर विश्व ओजोन दिवस दो हज़ार तेईस का थीम क्या है? तो right answer option number C Montreal protocol fixing the ozone layer and the reducing climate change. तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके बताइएगा कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाते हैं। प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा कि विश्व ओजोन दिवस हम लोग कब मनाते हैं, ये इंपॉर्टेंट डे है। ठीक है, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ तो प्लीज़ आप एक बार आप गूगल से ही सर्च करके एक बार देख लीजिए, लेकिन आप ज़रूर एक बार सर्च करके आप बताइएगा कि दिवस कब मनाया जाता है? प्लीज़ फ्रेंड्स कमेंट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी एट नंबर कि हाल ही में किसे सिंगापुर की Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित किया गया है, किसे? तो right answer option number D Himanta Biswa Sarma को। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन नंबर की केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री के द्वारा कहाँ पर उड़ान भवन का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका थर्टी नंबर की ICC T twenty world cup दो हज़ार चौबीस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Right answer option number C West Indies और अमेरिका में इसका आयोजन किया जाएगा। थर्टी फर्स्ट नंबर है कि स्टैचू ऑफ वननेस यानी कि शंकराचार्य की जो 108 फीट ऊंची प्रतिमा किस राज्य में बनाया गया? याद रखिएगा ये शंकराचार्य की वननेस है जो 108 फीट ऊंची है, ठीक है, ये बनाया गया आपके मध्य प्रदेश राज्य में। थर्टी टू नंबर है कि जुलाई 2023 में किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, right answer option number A Narendra Modi को। देखिए फ्रेंड्स, और ये मोदी जी को जितने भी जो पुरस्कार दिया गया है किसी देश के द्वारा, तो मैं इसका वीडियो आपके PCS maker यूट्यूब चैनल पे बना दिया हूँ। तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक बार आप PCS Maker चैनल को विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको स्पेशल बिहार DAROG का प्ले प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ पे अप्रॉक्स थर्टी फर्स्ट यानी कि इकतीस वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ इंपॉर्टेंट ऑफ बिहार DAROG के लिए। तो जितने भी आपके बिहार DAROG में क्वेश्चन वहाँ से बन सकते हैं, मैं सभी पॉइंट टॉपिक को उस पर अपलोड करता हूँ। तो प्लीज़ आप उस वीडियो को, उस पॉइंट को जरूर देखिएगा, क्योंकि आपका एग्जाम में दिन बहुत कम है, क्योंकि सत्रह दिसंबर को आपका एग्जाम है, एडमिट कार्ड आप डाउनलोड हो रहा है, तो आप देख सकते हैं एडमिट कार्ड में। और प्लीज़ फ्रेंड्स एक बार आप विजिट कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि वही पॉइंट मैं बना रहा हूँ जो आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ फ्रेंड्स अगर मेरा मेहनत अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा ना, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स आप लाइक करने में कोई प्रॉब्लम तो होगा नहीं है, चैनल को प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं फ्रेंड्स आप ही लोगों के लिए मेहनत करता हूँ, तो क्योंकि आप लोग का प्यार और सपोर्ट चाहिए तभी कोई चैनल आगे ग्रोथ कर सकता है। आप लोग प्लीज़ आप थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन कि उपन्यास वेस्टर्न लेन जिसे 2023 बुकर पुरस्कार के लिए सूचीबद्ध किया गया किसके द्वारा लिखा गया? तो ऑप्शन नंबर सी चेतना मारू के द्वारा यह लिखा गया। Next thirty four number ISRO द्वारा P S L V C fifty six rocket से किस देश के D S S A R उपग्रह को लॉन्च किया गया? Option number C Singapore. Next है आपका थर्टी फाइव नंबर की प्रतिष्ठित छात्र अकादमी पुरस्कार श्रेणी के सेमीफाइनल तक पहुंचने वाली फिल्म चंपारण मटन किस भाषा में बनी है? ऑप्शन नंबर ए वज्जिका भाषा में। थर्टी सिक्स नंबर की हाल ही में किस संस्था ने digital India R I S C V संगोष्ठी की मेजबानी की है? तो option number D I I T Madras ने। थर्टी सेवन है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने एल के नाइन्टी नाइन नामक एक ऐसी सामग्री के निर्माण का दावा किया है जो कमरे के तापमान पर अतिचालकता का संचालन कर सकती है? तो ऑप्शन नंबर ए दक्षिण कोरिया।
नेक्स्ट है आपका थर्टी एट नंबर कि अगस्त 2023 में डब्ल्यू एच ओ द्वारा किस देश को ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर डी इराक को। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि जर्मनी के बर्लिन में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप के व्यक्तिगत कंपाउंड स्पर्धा में अदिति स्वामी ने कौन सा पदक जीता है? ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है आपका फोर्टी नंबर की पूर्व प्रधानमंत्री और पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ पीटीआई प्रमुख इमरान खान को किस मामले में तीन साल जेल की सज़ा सुनाने जाने के बाद गिरफ्तार किया गया है? ऑप्शन नंबर ए तोशाखाना मामला। याद रखिएगा कि तोशाखाना मामला के लिए इस इन्हें गिरफ्तार किया गया इमरान खान को। चलिए फोर्टी वन नंबर है कि भारत का पहला राष्ट्रीय स्तर का खेल विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर सी मणिपुर में। नेक्स्ट है फोर्टी टू नंबर के विश्व कॉफ़ी सम्मेलन और एक्सपो 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन नंबर डी बंगलुरु में। नेक्स्ट है आपका फोर्टी थ्री नंबर की रेफिनेटिव आइकन की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? Option number C Apple. Forty four है कि हाल ही में यूनेस्को ने किस देश के शहर वेनिस और उसके लैगून को खतरे में होने के कारण इसे विश्व विरासत की सूची में जोड़ने की सिफारिश की है? Option number A Italy. Next है फोर्टी फाइव नंबर की दक्षिण एशिया में पहला सेंटर फॉर स्पीसीज सर्वाइवल किस देश में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर डी भारत में। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर के निम्नलिखित में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने श्रीनगर के डल झील पर आई हैव स्पेस प्रोग्राम के तहत देश का पहला तैरता हुआ स्टोर लॉन्च किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अमेजॉन इंडिया। अगला क्वेश्चन है आपका फोर्टी सेवन नंबर की लोक एवं जनजाति प्रदर्शन कला महोत्सव उत्कर्ष एवं अंतर्राष्ट्रीय साहित्य उत्सव उन्मेष का आयोजन किस राज्य में किया गया है? ऑप्शन नंबर सी मध्य प्रदेश में। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके जितने भी महोत्सव से रिलेटेड क्वेश्चन है ना, मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो अपलोड करूंगा, तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको चाहिए। तो प्लीज़ महोत्सव, जितने भी महोत्सव जनवरी से लेकर दिसंबर तक में जितने भी महोत्सव हुए हैं, मैं सभी महोत्सव आप लोग को अपलोड कर दूंगा। एक बार कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, ठीक है? ठीक है फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। चलिए फोर्टी एट नंबर है कि हाल ही में शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने उल्लास ऐप लॉन्च किया का उल्लास ऐप का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए अगर बात करते हैं कि उल्लास का फुल फॉर्म क्या होता है, तो understanding life long learning for all in society, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है आपका फोर्टी नाइन नंबर की धर्मेंद्र प्रधान और एस जयशंकर ने कहाँ संयुक्त रूप से स्टडी इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया है, जो भारत में अंतर्राष्ट्रीय विद्यार्थियों की शैक्षणिक यात्रा को सरल बनाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका कि दक्षिण एशिया में पहला सेंटर फॉर सर्वाइवल किस देश में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर डी या भारत में किया जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप सेट नंबर फाइव कंप्लीट हुआ। अब देखिए इसका आंसर है फ्रेंड्स, इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है फ्रेंड्स, आप उससे ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप ले सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए आप टेलीग्राम से आप इसलिए भी जुड़ जाइए क्योंकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होता है, कोई current affairs, latest current affairs आपको डेली मैं आप लोग को अपलोड अपलोड करता हूँ, तो प्लीज़ आप उससे जुड़ जाइए ताकि आपको डेली आपको करंट अफेयर वहाँ पर प्रोवाइड होते रहे। और इसका पीडीएफ चाहिए तो फ्रेंड्स आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो। ठीक है, अब देखिए सेट नंबर सिक्स को हम लोग देखते हैं और सेट नंबर सिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, तो देखिए ये व्यक्ति हैं और संबंधित क्षेत्र है, तो ये एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से फ्रेंड्स बनते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि राजेश नाम्बियार, तो देखिए राजेश नाम्बियार जो है वो नैसकॉम के अध्यक्ष बने हैं, तो ये आपका सही है। नैसकॉम के अभी वर्तमान अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राजेश नाम्बियार। देखिए गैबॉन के राष्ट्रपति कौन बने? तो ब्राइस ओली ओली गैमा। ठीक है, तो गैबॉन के राष्ट्रपति कौन बने? तो ब्राइस ओली गैमा बने हैं। ठीक है, और वानुअतु देश के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो सातो किलमैन। तो वानुअतु देश के प्रधानमंत्री कौन बने? तो सातो किलमैन। और रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी? तो जया वर्मा सिन्हा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो right answer option number E हो जाएगा इनमें से सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका, देखिए फ्रेंड्स यहाँ भी आपका दो नंबर क्वेश्चन है कि हाल ही में हुए निधन और संबंध कुछ समय, देखिए ये निधन है और इनसे संबंधित शब्द है। तो देखिए अगर सबसे पहले बात करते हैं क्या कि हित स्ट्रिक, ये देखिए जिम्बाब्वे के ये पूर्व कप्तान थे, याद रखिए कौन, हित स्ट्रिक, जिनका हाल ही में निधन हो गया। उसके बाद क्या शास्त्रीय संगीत, तो मा, मालिनी राजू रक्कड़ ये शास्त्रीय संगीत से संबंधित थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। और वीणा वादक थे कौन? तो उस्ताद अली जकी हैदर, जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो right answer option number D उपयुक्त सभी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए फ्रेंड्स ये आपका एडुटेरिया का जो वीडियो है ना, ये आप एक बार Current Affairs नहीं देखिएगा, जब तक एग्जाम ना होता तो इसको बार बार रिपीट कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए क्योंकि अगर एक ही वीडियो को अगर एक दो बार देख लीजिएगा तो आपको Current Affairs देखिए ये सब डिफिकल्ट नाम होता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, इसको याद करने में थोड़ा सा कभी कभी प्रॉब्लम होता है, तो प्लीज़ एक दो बार आप देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए फ्रेंड्स। ठीक है, प्लीज़ एग्जाम तक आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है थर्ड नंबर कि ओमान में आयोजित पहले पुरुष हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो ऑप्शन नंबर सी भारत ने। तो याद रखिएगा कि पुरुष हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो भारत ने जीता। नेक्स्ट है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य ने औपचारिक रूप से अक्टूबर को हिंदू विरासत माह के रूप में नामित किया है? तो right answer option number C Georgia ने। नेक्स्ट है आपका फाइव नंबर क्वेश्चन कि किस परियोजना के तहत भारत ने विश्व के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से जाना जाता है? तो option number D project Bhishma को जाना जाता है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर की हैदराबाद स्थित किस रोबोटिक्स कंपनी ने इंद्रजाल नामक कृत्रिम बुद्धिमत्ता द्वारा संचालित एक अभिनव स्वायत्त एंटी ड्रोन प्रणाली विकसित की है? Option number B Grene robotics ने।
अगला आपका सेवन नंबर के निम्नलिखित में से किस राज्य में देश के सबसे बड़े स्वदेशी 700 मेगावाट काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र यूनिट थ्री ने पूरी क्षमता से परिचालन शुरू किया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी गुजरात में। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर कि केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने <coughs> सॉरी पीयूष गोयल ने किस शहर में स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री आर के शनमुगम चेट्टी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन एक आ गया कि स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो आर के शनमुगम चेट्टी थे। ठीक है, तो कहाँ पे किया इसका अनावरण? तो याद रखिए कोयम्बटूर तमिलनाडु में इसका अनावरण किया गया। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा सा गला फंस गया था। नाइन नंबर क्वेश्चन है क्या कि किस संगठन के संस्कृति मंत्रियों की बैठक के परिणाम दस्तावेज को काशी कल्चर पाथवे नाम दिया गया है? Option number A G twenty. तो याद रखिए, अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है, ध्यान रखिएगा किस संगठन के संस्कृति मंत्रियों की बैठक के परिणाम दस्तावेज को काशी कल्चर पाथवे नाम दिया गया, तो जी ट्वेंटी। नेक्स्ट है टेन नंबर कि हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार तेईस जीतने वाले आर रवि कन्नड़ हैं। तो ये क्या है? तो याद रखिएगा ये जो है एक आर ऑन्कोलॉजिस्ट है। याद रखिए ऑन्कोलॉजिस्ट है कौन? तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जीतने वाले जीतने वाले आर रवि कन्नड़, ये क्या है? तो ऑन्कोलॉजिस्ट है। नेक्स्ट है आपका ग्यारह नंबर के सैंतीस वर्षीय वर्षों के बाद भारत के शीर्ष शतरंज खिलाड़ी के रूप में प्रसिद्ध विश्वनाथ आनंद की जगह किसने ली है? तो ये इंपॉर्टेंट है ये भी। तो right answer option number C हो जाएगा डी गुकेश, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका ट्वेल्व नंबर के निम्नलिखित में से किस टीम ने डूरंड कप दो हज़ार तेईस ट्रॉफी जीती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number C Mohun Bagan ने। नेक्स्ट है आपका थर्टीन नंबर की हाल ही में किस देश ने अपनी पहली न्यूक्लियर अटैक सबमरीन लॉन्च की है? ऑप्शन नंबर सी उत्तर कोरिया ने। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर के निम्नलिखित में से किसने भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च किया है? Option number C Hitachi payment services ने। नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन नंबर की देश के पहले सौर शहर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ऑप्शन नंबर बी सांची में किया गया है। नेक्स्ट है आपका सिक्सटीन नंबर की हाल ही में मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स द्वारा युद्धपोत महेंद्रगिरी का निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? ऑप्शन नंबर ए परियोजना सेवनटीन ए। नेक्स्ट है आपका सेवनटीन नंबर क्वेश्चन की हाल ही में 2023 टाटा स्टील शतरंज इंडिया महिला रैपिड टूर्नामेंट किसने जीता है? Option number C Divya Deshmukh ने जीती है। अगला है आपका एटीन नंबर की अपनी तरह की पहली ड्रोन प्रदर्श प्रदर्शनी सह प्रदर्शन भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? Option number D Ghaziabad Uttar Pradesh में इसका आयोजन किया गया है।
नेक्स्ट नाइनटीन नंबर के दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में आयोजित छब्बीसवीं आईटीटीएफ एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय पुरुष टीम में कौन सा पदक जीता है? ऑप्शन नंबर सी कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट है आपका बीस नंबर की देश का पहला मंदिर संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option number A Ayodhya Uttar Pradesh में बनाया जाएगा। नेक्स्ट है आपका इक्कीस नंबर की दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित की गई है? ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका बाईस नंबर के विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस से संबंधित कौन सा दस्तावेज जारी किया है? ऑप्शन नंबर डी गुजरात घोषणा को जारी किया है। नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य वर्ष 2024 में जायद चैरिटी मैराथन की मेजबानी करेगा? ऑप्शन नंबर बी केरल करेगा। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फोर नंबर की हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भारत। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी फाइव नंबर कि मॉस्को में आयोजित पहले ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में किसे वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए शांता भोटम को। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर की हाल ही में जापान में मिस इंटरनेशनल पेजेंट में किसने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? Option number A Praveena Anjana. Next twenty seven number की नरगिस मोहम्मद हसनजई ने मानवाधिकार के प्रति अपनी हद प्रतिबद्धता के लिए स्वीडन में 2023 विश्व नोबेल शांति पुरस्कार जीता है, वह किस देश की हैं? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये ईरान की है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा। ट्वेंटी एट नंबर देखिएगा कि कनाडाई क्रिकेटर इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर कौन है? तो right answer option number A हो जाएगा डेनियल मैकगेही। तो याद रखिए फ्रेंड्स, अभी जो आईसीसी ने है उन्होंने जो जो भी आपके ट्रांसजेंडर जो भी आपके ट्रांसजेंडर क्रिकेटर है सबको बैन कर दिया गया, उनको खेलने पे प्रतिबंध लगा दिया गया, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट उनतीस नंबर है कि दो सितंबर को सूर्य का अध्ययन करने वाली पहली अंतरिक्ष आधारित भारतीय वेधशाला आदित्य एल वन को किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया है? Right answer option number A P S L V three fifty seven, important question है। और देखिए फ्रेंड्स, आपके जो भी चंद्रयान से आदित्य एल वन से चंद्रयान वन चंद्रयान टू थ्री जितने भी रिलेटेड टॉपिक है मैं इस पर भी वीडियो बना चुका, तो प्लीज़ आप एक बार PCS Maker को विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट में आपको दिख जाएगा, ठीक है, एक बार जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका थर्टी नंबर की कौन सा मंत्रालय ग्लोबल इंडिया आई दो हज़ार तेईस के पहले संस्करण का आयोजन करेगा? ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट थर्टी फर्स्ट नंबर के निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर को अमेरिका में स्थित पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस ने शीर्ष केंद्रीय बैंकर का सम्मान प्रदान किया है? Option number C Shaktikanta Das को। तो याद रखिए फ्रेंड्स, ये शक्तिकांत हमारे पच्चीसवें नंबर के आरबीआई के गवर्नर हैं, ठीक है, याद रखिएगा।
बत्तीस नंबर है क्या कि doctor V G Patel memorial award 2023 से किसे सम्मानित किया गया? Option number A Satyajit Majumdar को। नेक्स्ट आपका तैंतीस नंबर के तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस को को नेशनल ई विधान एप्लीकेशन प्रोजेक्ट का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा शुरू किया गया। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है क्या कि पांचवी नेशनल व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का संबंध कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि इसका आयोजन महाराष्ट्र में किया गया, ये आपका सही है। महाराष्ट्र ने कर्नाटक को हराकर यह खिताब जीता, रग्बी चैंपियनशिप व्हील चेयर ये भी सही है, और इसमें बिहार टीम ने कांस्य पदक जीता, ये भी सही है। तो right answer option number D, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है बिहार एग्जाम से, ठीक है। हाल ही में भारत के पहले ऑल अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु में। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर की हाल ही में किस राज्य के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट प्रदान किया गया है? Option number B Andhra Pradesh. अगला है आपका थर्टी सेवन नंबर के फीफा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के फाइनल में सर्बिया को हराकर पहली बार बास्केटबॉल वर्ल्ड कप का खिताब किस देश ने जीता? ऑप्शन नंबर डी जर्मनी ने। नेक्स्ट है आपका कि मैक्सिको के हर्मोसिलो में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप दो हज़ार तेईस में भारतीय तीरंदाज प्रथमेश जावकर ने कौन सा पदक जीता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रजत पदक। नेक्स्ट है आपका थर्टी नाइन नंबर कि 9 सितंबर 2023 को Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और संयुक्त अरब अमीरात के नेताओं ने साथ मिलकर किस गठबंधन गठबंधन का शुभारंभ किया? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर के चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दो हज़ार बाईस किसे प्रदान किया गया? Option number A doctor Dipyaman Ganguly को यह दिया गया अवार्ड। नेक्स्ट है आपका फोर्टी वन नंबर के भूटान के थिम्पू में आयोजित सैफ अंडर सिक्सटीन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस फुटबॉल टूर्नामेंट किस देश ने जीता? ऑप्शन नंबर ए भारत ने। अगला है फोर्टी टू नंबर की यूएस ओपन दो हज़ार तेईस की महिला एकल के फाइनल मुकाबले में कोको गॉफ ने किससे हराकर खिताब अपने नाम किया? Option number B Aryna Sabalenka को हराकर। नेक्स्ट है आपका हाल ही में हाल ही में one sun one world one grid सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका फोर्टी फोर नंबर के अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया, इसकी थीम क्या है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके अभी कुछ एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चन आया था, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी वसु वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टी फाइव नंबर है क्या कि हाल ही में भारत ने किस देश से C two hundred ninety five transport aircraft खरीदे हैं? तो right answer option number C हो जाएगा स्पेन से।
फोर्टी सिक्स नंबर की सितंबर 2023 में किस देश के नेता और भारत के प्रधानमंत्री ने रणनीतिक साझेदारी परिषद की पहली शिखर स्तरीय बैठक की सह अध्यक्षता की है? ऑप्शन नंबर सी सऊदी अरब ने। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन नंबर की सितंबर 2023 में किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने देश भर में गर्भपात को अपराध की श्रेणी से हटा दिया है? तो ऑप्शन नंबर ए मैक्सिको ने। नेक्स्ट है आपका फोर्टी एट नंबर की हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा उच्चतम प्लेटिनम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया है? तो option number C Vijayawada railway station. Next है आपका फोर्टी नाइन नंबर की यूएस ओपन दो हज़ार तेईस संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है, आपका सही है यूएस ओपन में, और महिला एकल का खिताब अमेरिका की कोको गॉफ ने जीता, तो ये भी सही। तो right answer option number C एक दो आपका दोनों सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका फिफ्टी नंबर के किसानों के अधिकारों पर प्रथम वैश्विक संगोष्ठी संगोष्ठी की मेजबानी शहर कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली। तो देखिए फ्रेंड्स इसका आप लोग आंसर की मैच कर लीजिएगा। ये सेट नंबर सिक्स है और देखते हैं फ्रेंड्स आगे हम लोग सिक्स सेट नंबर जो आपका है वो सेवन है। तो देखिए फ्रेंड्स आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अब देखिए इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइए और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आप टेलीग्राम PCS Maker चैनल को ज्वाइन कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स आपका जो ज्ञान बिंदु का जो बिहार सेट आया है उसका मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, तो एक बार पूरा डिस्कशन के साथ करता हूँ। तो एक बार देखिए फ्रेंड्स आपको यूट्यूब पे thirty minute thirty five minutes का मिलेगा। नॉर्मली डिस्कशन कुछ रहता नहीं है, लेकिन मैं आपको पूरा डिस्कशन करवाता हूँ, तो प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर देखिएगा शुरू से अंत तक, आपको बहुत अच्छा लगेगा। उससे जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं सभी उस पर प्रोवाइड किया हूँ, ठीक है। तो एक बार जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो देखिए प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन और सेवन का हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन है क्या कि खेलो इंडिया महिला लीग को आधिकारिक तौर पर किस नाम से जाना जाएगा? अच्छा क्वेश्चन है ये। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अस्मिता महिला लीग। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि हाल ही में एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस ने कहाँ अपना पहला लाइफ वर्स स्टूडियो लॉन्च किया है? ऑप्शन नंबर सी मेटावर्स में। नेक्स्ट है आपका थ्री नंबर के निम्नलिखित में से किस गार्डन एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप उद्यान के रूप में world book of records London में शामिल किया गया है? Option number D Indira Gandhi memorial tulip garden, ये कहाँ है? तो ये श्रीनगर में है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका फोर नंबर क्वेश्चन कि कुश्ती विश्व अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में लगातार दूसरा स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला कौन बनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा अंतिम पंघाल ये बनी है। नेक्स्ट है आपका फाइव नंबर कि महिला फीफा विश्व कप दो हज़ार तेईस के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया, ये आपका सही है। और स्पेन ने महिला फीफा विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता है, तो ये भी आपका सही है। और स्पेन की टीम पहली बार महिला फीफा विश्व कप चैंपियनशिप बनी है, तो ये भी सही। तो right answer option number D उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। सिक्स नंबर है कि आगे भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड डाकघर भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन नंबर सी बेंगलुरु में।
नेक्स्ट है सेवन नंबर की जॉर्डन में आयोजित 2023 अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शन नंबर ए प्रिया मलिक ने। नेक्स्ट है आपका एट नंबर की भारत का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट कहाँ लॉन्च किया गया है? ऑप्शन नंबर सी यह चेन्नई में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है आपका नाइन नंबर कि सीमा सड़क संगठन बी आर ओ ने दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क का निर्माण किया जा रहा है, इस सड़क का नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लिकारू मिगला ये फुकचे रोड, इसका नाम दिया गया है लिकारू मिगला ये फुकचे रोड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका है टेन नंबर क्वेश्चन कि महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? Option number D Ratan Tata को यह प्राप्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट है आपका ग्यारह नंबर कि डीजी यात्रा सुविधा प्रारंभ करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी गुवाहाटी हवाई अड्डा। नेक्स्ट है आपका ट्वेल्व नंबर की भारत का पहला ग्राम एटलस किस राज्य में लॉन्च किया गया है? ऑप्शन नंबर ए गोवा में किया गया है। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर की भारत की पहली लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर प्रबल किसके द्वारा निर्मित की गई है? Option number B advanced weapons and equipments India Kanpur के द्वारा यह की गई है। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर की भारत का पहला मानव रहित हवाई प्रणाली ड्रोन सामान्य परीक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यह तमिलनाडु में किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन नंबर की पंद्रहवें ब्रिक्स ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, तो याद रखिएगा, देखिए फ्रेंड्स ये पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन तो दक्षिण अफ्रीका में किया जाएगा, लेकिन याद रखिएगा सोलहवें जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ ना होगा ना, तो देखिए फ्रेंड्स हम लोग अगर बात करते हैं ब्रिक्स की तो B R I C S, तो याद है ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। देखिए फ्रेंड्स अभी जो पंद्रहवा हुआ है वो साउथ अफ्रीका में हुआ है। ठीक है, ये पंद्रहवा हुआ है फ्रेंड्स वो साउथ अफ्रीका में है, लेकिन अब तो नेक्स्ट अब तो क्रम चलता है ना, देखिए ये आपका क्रम चलता है तो साउथ अफ्रीका में हो गया, तो ब्राज़ील में होना चाहिए, तो ये ब्राज़ील में नहीं होगा। देखिएगा ये जो सोलहवां ब्रिक्स सम्मेलन होगा वो कहाँ पे होगा, तो रसिया में होगा, रूस आयोजित करेगा इसका, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन यहाँ पे मैं बता दिया हूँ। ठीक है, ये Current Affairs का क्वेश्चन है। देखिए सोलह नंबर है क्या कि हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा जॉर्ज लेडली पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राज चेट्टी को प्रदान किया गया। नेक्स्ट सेवेंटी नंबर के देश का पहला राज्य कौन सा है जहां फ्री में आईपीएफ ट्रीटमेंट प्रदान किया जाएगा? Option number A Goa. Next है आपका एटी नंबर क्वेश्चन कि युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय द्वारा यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन नंबर डी वाराणसी में। नेक्स्ट है आपका उन्नीस नंबर की हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने ग्रामीण भारत में प्रारंभिक शिक्षा की स्थिति दो हज़ार तेईस रिपोर्ट जारी की है? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शिक्षा मंत्रालय के द्वारा।
नेक्स्ट आपका ट्वेंटी नंबर कि निम्नलिखित योजना में कौन सुमेलित नहीं है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना ये राजस्थान में किया गया, ये आपका सही है। मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा पैकेट योजना ये राजस्थान में किया गया, ये भी सही है। और मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना यह मध्य प्रदेश में, ये भी सही है। और भगवान बिरसा मुंडा जोड़ रस्ते योजना ये झारखंड, ये देखिए फ्रेंड्स ये गलत है, ये झारखंड में नहीं किया गया था, ठीक है। एक बार देख लीजिए फ्रेंड्स, आई थिंक ये महाराष्ट्र में किया गया था, एक बार आप देख, देख लीजिएगा, आई थिंक महाराष्ट्र में किया गया था भगवान बिरसा मुंडा जोड़ रास-, रस्ते योजना, तो देख लीजिएगा ये झारखंड में नहीं होगा, ठीक है। तो right answer option number D हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका इक्कीस नंबर के हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि नामदेव धोंडो महानोर, ये मराठी कवि एवं गीतकार हैं जिन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, इनका हाल ही में निधन हो गया, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं विकास सिन्हा, तो परमाणु वैज्ञानिक थे, ये पश्चिम बंगाल के हैं, जिनका हाल ही में निधन हो गया। एक है बी एस अरु अरुणाचलम, ये डी आर डी ओ के पूर्व महानिदेशक है, जिनका हाल ही में निधन हो गया। अभी right answer option number D हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त सभी। और याद रखिए फ्रेंड्स अभी डी आर डी ओ के वर्तमान में जो महानिदेशक कौन है तो समीर वी कामत है, याद रखिएगा, ठीक है। और इसरो के कौन है तो एस सोमनाथ है। अगला है आपका बाईस नंबर क्वेश्चन की भारतीय शोधकर्ताओं ने जीनोम एडिटिंग का उपयोग करके पहली कम तीखी सरसों विकसित की है, उसका क्या नाम रखा गया है? ऑप्शन नंबर ए वरुण किस्म। नेक्स्ट है आपका तेईस नंबर कि देश भर में उच्च शिक्षा की गुणवत्ता और पहुंच बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? Option number B PM Usha योजना। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू विवाह अधिनियम 1955 को के तहत किस राज्य को आत्मसम्मान विवाह को वैध करार दिया है? ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु को। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फाइव नंबर की केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने B S six stage electrified flex fuel vehicle का दुनिया का पहला प्रोटोटाइप लॉन्च किया है, जिसे किसके द्वारा विकसित किया गया है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा टोयोटा किर्लोस्कर के द्वारा विकसित किया गया है। नेक्स्ट है आपका छब्बीस नंबर की विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए बात करते हैं कि विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप तो इसका आयोजन बुडापेस्ट हंगरी में किया गया, ये आपका सही है। भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा ने अट्ठासी दशमलव एक सात मीटर का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हुए स्वर्ण पदक जीता, ये भी आपका सही है। नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता, ये भी सही। तो right answer option number D आपका सभी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन कि किस देश के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को the grand cross of the order of honour से सम्मानित किया है? तो ऑप्शन नंबर ए ग्रीस। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपके जितने भी अवार्ड जो आपको मोदी जी को स्पेशली जो दिया गया, इसका मैं आपको वीडियो यूट्यूब पे बना चुका हूँ, तो प्लीज़ एक बार DAROG का प्लेलिस्ट विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको ये सभी वीडियो वहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, तो प्लीज़ एक बार आप जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ट्वेंटी एट नंबर की भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दादी प्रकाशमणि की स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया है। दादी प्रकाशमणि का संबंध किससे था? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ब्रह्म कुमारी से। अगला उनतीस नंबर की central mechanical engineering research institute द्वारा विकसित पहले स्वदेशी ई ट्रैक्टर का क्या नाम है? Option number A Prima E T eleven. Next है आपका कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि भारत और समोआ के बीच पहला विदेशी कार्य, कार्यालय परामर्श 21 अगस्त 2023 को एपिया में आयोजित किया गया, ये आपका सत्य है। पहला भारत अंगोला विदेश कार्यालय परामर्श एफ ओ सी इलेवन अगस्त 2023 को लुआंडा में आयोजित किया गया, ये भी सही है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक और दो आपका दोनों सत्य है। नेक्स्ट है आपका थर्टी फर्स्ट नंबर के Ayushman Bharat digital mission microsite परियोजना को चालू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? Option number D Mizoram. अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी टू नंबर कि उस बिंदु को क्या नाम दिया गया है जहां चंद्रयान थ्री लैंडर तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को चंद्रमा की सतह से पर उतारा था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा शिव शक्ति। और देखिए फ्रेंड्स यही हम लोग तेईस अगस्त को जो उतरा था हम लोग क्या अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा किए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, भारत का पहला कार्बन निगेटिव गैरिसन कौन सा है? Option number C college of military engineering Pune. अगला आपका थर्टी फोर नंबर कि इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या है कि इंदौर के सर्वश्रेष्ठ शहर का खिताब दिया गया है और मध्य प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य का खिताब दिया गया, तो ऑप्शन नंबर सी एक दो आपका दोनों सही है। अगला है आपका थर्टी फाइव नंबर की international blind sports federation world games 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो अगर हम बात करते हैं क्या कि I B S A world games 2023 की मेजबानी इंग्लैंड ने की, ये आपका सही है। और भारतीय महिला दृष्टिबाधित क्रिकेट टीम ने स्वर्ण पदक जीता, ये भी आपका सही है। तो right answer option number C केवल एक और दो आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि यह मिस्र में आयोजित किया गया था एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 2023 आपका सही है। भारत में पहली बार यह अभ्यास में हिस्सा लिया, ये भी आपका सही है। और यह एक बहुराष्ट्रीय त्रिसेवा संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ये भी सही है। तो right answer option number D हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स ये जितने भी आपका जो सैन्य अभ्यास हुआ है ना, इसका वीडियो मैं आ, कल आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड किया था, तो एक बार आप जाके देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छा वहाँ पे बताया गया है, आपको याद हो जाएगा। इंडेक्स है उसका भी वीडियो मैं बनाया हूँ, तो बहुत सारा थीम्स है, डेट है, तो उसका भी मैं वीडियो बनाया, तो एक प्लीज़ एक बार आप जाके देखिए वीडियो को, ठीक है। चलिए थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है क्या कि नागरिक केंद्रीय सेवा प्रदान करने के लिए उभरती प्रौद्योगिकियों के अनुप्रयोग के लिए निम्नलिखित में से किस योजना को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा स्वामित्व योजना।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका थर्टी एट नंबर की उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार वर्ष दो हज़ार इक्कीस के लिए संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन विकल्प सही नहीं है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि कौन सा सही नहीं, तो देखिए राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार द कश्मीर फाइल्स को दिया गया, ये आपका सही है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अल्लू अर्जुन, ये भी आपका सही है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट और कृति मेनन को सेनन को दिया गया, ये भी सही है। और सर्वश्रेष्ठ मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म पुष्पा है, तो ये आपका गलत है फ्रेंड्स, पुष्पा नहीं है। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि कौन सा फिल्म है, ठीक है, एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है आपका कि थर्टी नाइन नंबर, तो थर्टी नाइन नंबर की चंद्रयान थ्री के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए अगर हम बात करते हैं चंद्रयान थ्री के बारे में, तो देखिए चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक उतरा, ये आपका सही है। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश है, ये भी आपका सही है। और भारत चंद्रमा पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश है, तो ये भी आपका सही है, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि इंटरनेशनल एमी डायरेक्टरेट अवार्ड से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला डायरेक्टर कौन है? Option number B Ekta Kapoor है। अगला है कि केरल राज्य के पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल कहाँ खोला गया है? ऑप्शन नंबर बी तिरुवनंतपुरम में। अगला है फोर्टी टू नंबर के निम्नलिखित योजनाओं योजनाओं में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि मेरा बिल मेरा अधिकार योजना ये वित्त मंत्रालय द्वारा शुरू किया, ये आपका सही है। सुराज कॉलोनी योजना ये मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू किया, ये भी सही है। मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना ये उत्तराखंड के द्वारा शुरू किया, right answer option number D आपका सही हो जाएगा। अगला आपका कि हाल ही में हुए नियुक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है? तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि श्रेथा थाविसीन ये थाईलैंड के प्रधानमंत्री बनी है, आपका सही है। उसके बाद एल आई सी के प्रबंधन निदेशक कौन बनी है? तो आर दोराईस्वामी। और आपका जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति कौन बनी है? तो एमरसन मांगा मांगागवा। तो याद रखिए थोड़ा सा नाम उटपटा रहता है फ्रेंड्स, आप लोग देख लीजिएगा कि जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति कौन बनी है, तो एमरसन मांगागवा, ठीक है। तो right answer option number D उपयुक्त सभी हो जाएगा, ये सभी सही है। नेक्स्ट है आपका फोर्टी फोर नंबर के हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है? देखिए अगर हम बात करते हैं क्या कि जॉन वर्नॉक ये एडोब सिस्टम के संस्थापक थे, तो इनका भी निधन हो गया, ये आपका सही है। उसके बाद क्या सी राधाकृष्णन राव ये सांख्यिकी विद थे, इनका भी निधन हो गया, ये भी सही है। और साहित्यिक से जयंत महापात्रा जो थे वो साहित्य के क्षेत्र से संबंधित है, इनका भी हाल ही में निधन हो गया, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। फोर्टी फाइव नंबर है कि नई दिल्ली में आयोजित मिस्र मिस अर्थ इंडिया दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? ऑप्शन नंबर सी प्रियन सैन ने। नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स नंबर की ओमान में आयोजित महिला हॉकी एस एशिया कप का खिताब किस देश ने जीता? ऑप्शन नंबर बी भारत ने। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका रिपीट हो गया आई थिंक। तो ये फोर्टी सेवन नंबर की दुनिया की पहली B S six electrified flex fuel car किस कंपनी द्वारा निर्मित की गई है? Option number D Toyota Motors India के द्वारा। ये भी क्वेश्चन रिपीट है फ्रेंड। नेक्स्ट है कि आगे विश्व एथलीट चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया है? Option number D Budapest Hungary में किया गया है। नेक्स्ट है फोर्टी नाइन नंबर की सोलह आना बबलू किस भारतीय फुटबॉल की आत्मकथा है? Option number B Subrata Bhattacharya की। नेक्स्ट है आपका फिफ्टी नंबर क्वेश्चन कि Indian film festival of Melbourne 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन नंबर याद रखिएगा, सर्वश्रेष्ठ इंडियन इंडी फिल्म आगरा को दिया गया है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता मोहित अग्रवाल आगरा के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रानी मुखर्जी को मिसेज चटर्जी वर्सेज नॉर्वे के लिए। तो right answer option number D इनमें से सभी हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका आंसर की है, तो देखिए फ्रेंड्स आप आंसर की उसका मिला लीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका ये आपका लगभग ये वीडियो कंप्लीट होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो आप शुरू से लेकर अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा। मैं वन से लेके फोर तक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो आप जरूर देखिएगा एडुटेरिया का। और आज फाइव से लेकर सेवन तक का सेट मैं अपलोड किया हूँ, तो वो भी आप जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, और वीडियो को मिस मत कीजिएगा, शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर थोड़ा सा मेहनत अच्छा लगे तो आप शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के पास, और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, प्लीज़ एक बार जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।